अस्सलाम वालेकुम। Gyapan Academy के इस नए वीडियो में आप सभी का स्वागत है। मैं Muskaan Khatun और आज के इस वीडियो से मैं आपको पढ़ाने वाली हूँ उर्दू का कवायद। इसका मतलब ये हुआ, जिस तरह आप इंग्लिश में इंग्लिश ग्रामर पढ़ते हैं, जिस तरह हिंदी में हिंदी व्याकरण पढ़ते हैं, बिल्कुल उसी तरह हम उर्दू में उर्दू कवायद पढ़ेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। तो हम यहाँ पर लिखते हैं उर्दू कवायद। उर्दू कवायद। कवायद का मतलब अगर आप इंग्लिश में समझना चाहें तो कवायद का मतलब होता है ग्रामर और हिंदी में मतलब होता है व्याकरण। मतलब जिस तरह आप इंग्लिश ग्रामर में noun, pronoun, adjective, positive, negative sentence या फिर सिंगुलर प्लुरल पढ़ते हैं, बिल्कुल उसी तरह उर्दू कवायद होता है। या फिर हिंदी में आप संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण, विपरीतार्थक शब्द, पर्यायवाची शब्द, ये सारी चीज़ें पढ़ते हैं, बिल्कुल उसी तरह आपका उर्दू कवायद होता है। इसमें आपको इस्म, मारूफ वगैरह जैसे कि अल्फाज, अज़दाद और वाहिद और जमा पढ़ना होता है। तो हम उर्दू कवायद में एक बहुत ही बेसिक टॉपिक लेकर चल रहे हैं जिसका नाम है वाहिद और जमा। वाहिद जमा, अगर आप इसको समझ लेंगे ना तो आप डायरेक्ट लिंक कर पाएंगे ग्रामर और व्याकरण से। वाहिद का मतलब होता है अकेले कोई भी वस्तु का नाम लीजिए वो हो जाएगा वाहिद। जैसे कि अकेले पेन, एक अकेला पेन, कलम, तो वो हो जाएगा वाहिद। जिस तरह आप इंग्लिश में अकेले पेन को सिंगुलर बोलते हैं, जिस तरह आप हिंदी में अकेले पेन को एक वचन बोलते हैं, उसी तरह आप उर्दू में एक अकेले पेन को क्या बोलेंगे, वाहिद बोलेंगे। अब बात आती है जमा की। जमा का मतलब होता है एक से अधिक कोई भी वस्तु, जैसे कि कलम है तो अगर एक से अधिक है तो वो हो जाएगा जमा। जिस तरह आप इंग्लिश में एक से अधिक वस्तुओं को क्या बोलते हैं, प्लुरल बोलते हैं, और हिंदी में क्या बोलते हैं, बहुवचन। बिल्कुल उसी तरह जमा होता है क्या, एक से अधिक वस्तुएं। अब ये वाहिद मान लीजिए किताब है, ये एक किताब है, इससे क्या पता चल रहा है कि एक किताब है, कोई एक किताब है, तो इसको क्या बोलेंगे, वाहिद। इसको इंग्लिश में क्या बोलेंगे, सिंगुलर, और हिंदी में क्या बोलेंगे, एक वचन। अगर इससे अगर आपको जमा बनाना है, मान लीजिए आपको किताब को प्लुरल बनाना है तो आप क्या बनाएंगे? इंग्लिश में बुक है सिंगुलर तो उसको प्लुरल क्या बनाएंगे? बुक्स। हिंदी में क्या बता बनाएंगे? किताब का क्या बनाएंगे? बहुवचन, किताबें। जो उर्दू है, ये जो वाहिद है किताब, इसका किताबें नहीं होगा, इसका जमा होगा कुतुब। मतलब कि इंग्लिश में हो रहा है बुक का प्लुरल बुक्स, हिंदी में हो रहा है किताब का प्लुरल किताबें, लेकिन उर्दू में किताब का प्लुरल यानी कि जमा किताबें नहीं होगा, उसका होगा कुतुब। इसीलिए उर्दू अलग है और उर्दू को हमेशा याद किया जाता है। ग्रामर और व्याकरण में तो बहुत सारे ट्रिक्स है प्लुरल बनाने के लिए, ये बहुवचन बनाने के लिए, लेकिन उर्दू में ऐसा कोई ट्रिक्स नहीं है। जैसे कि किताब है तो इसका कुतुब हो गया, रात है एक रात तो वो हो गया एक वाहिद। अगर इसको जमा बनाने हैं, जमा बनाना है तो रातें हो जाएगा। देख रहे हैं किताब का कुतुब हो रहा है और रात का रातें हो रहा है, बिल्कुल हिंदी की तरह। हिंदी में अगर रात का बहुवचन बनाएंगे तो वो भी रातें होगा। यहाँ पर उर्दू में भी एक चीज़ मिल रहा है हिंदी से। मान लीजिए एक और ले लीजिए शायर। शायर का जमा होता है हिंदी में स्वराय। इसी तरह कर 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 मैं एक मतलब दस पंद्रह दस अल्फाज में लिख दे रही हूँ, वाहिद से जमा बना दे रही हूँ, आप उसको याद कर लीजिएगा, क्योंकि हमेशा उर्दू को याद ही किया जा सकता है, इसका कोई ट्रिक नहीं है वाहिद से जमा बनाने के लिए। तो मैं एक एक कर कर लिख दे रही हूँ, आप याद कर लीजिएगा। बस मेरा मकसद यही था कि मैं आपको वाहिद और जमा समझा सकूँ, आपको मैं वाहिद और जमा अच्छे से समझा सकूँ, यही मेरा मकसद था। तो मैं दस पंद्रह ऐसे बीस कर कर मैं अल्फाज लिख दे रही हूँ, आप उसको याद कर लीजिए। तो चलिए मैं लिख दे रही हूँ मिटाकर। तो सबसे पहले हम यहाँ पर लिखेंगे वाहिद और यहाँ पर जमा लिखेंगे, क्योंकि यहाँ पर मैं बहुत सारे वाहिद लिखूंगी और फिर उसका जमा बनाऊंगी। तो पहला है मौका। मौका का जमा क्या होगा? आप हिंदी में तो बना सकते हैं मौका का मौके, लेकिन उर्दू में क्या होगा? मौका का होगा मवाकी। दूसरा है तकलीफ, इसका होगा तकालीफ। तीसरा है शायर, इसका होगा स्वराय।
मैं यहाँ पर पंद्रह वाहिद जमा के अल्फाजों को लिख दी हूँ जो आपके आने वाले कोई भी एग्ज़ाम के लिए बहुत ज़रूरी है। देखिए, वाहिद है यहाँ पर जिसको हिंदी में बोलते हैं एक वचन, और यहाँ पर जमा है जिसको हिंदी में बोलते हैं बहुवचन। यहाँ पर भी वाहिद लिखी हुई हूँ और यहाँ पर जमा है। पहला है मौका, इसको इसका जमा होता है मवाकी। तकलीफ़ का तकालीफ, शायर का शोराए, तस्वीर का जमा होगा तसावीर, मुल्क का जमा होगा मुलूक, हदीस का जमा होगा अहादीस, हरकत का जमा होगा हरकात, किस्सा का जमा होगा किस कुसुस, और रात का जमा होगा रातें, दवा का जमा होगा अदविया, मस्जिद का जमा होगा मसाजिद, किस्म का जमा होगा अकसाम, नबी का जमा होगा अम्बियाए, शर्त का जमा होगा शराइत, तोहफ़ा का जमा होगा तहाइफ़। तो ये रहे आपके पंद्रह वाहिद जमा के अल्फाज, आप इसको याद कर लीजिएगा। आज के इस वीडियो में बस इतना ही। उर्दू कवायद के बहुत सारे टॉपिक जिसको उर्दू में बोलते हैं सबक, बहुत सारे टॉपिक यानी कि सबक बचे हुए हैं जो आपको आने वाले वीडियो में पढ़ने को मिलेंगे। तब तक के लिए खुदा हाफिज़।